नमस्कार, हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, पिछली कक्षा में आपने सीखी आ की मात्रा। आशा है कि आपको समझ आ गई होगी। तो आइए आज हम पढ़ेंगे ई की मात्रा, जिसका उद्देश्य है बड़ी ई की मात्रा को समझ पाना। ई की मात्रा जब व्यंजन के साथ आती है तो व्यंजन का उच्चारण लंबी ध्वनि के साथ किया जाता है। जैसे जब हम क व्यंजन के साथ बड़ी ई का स्वर जोड़ते हैं तो बनता है की। इसी प्रकार जब हम ख व्यंजन के साथ बड़ी ई का स्वर जोड़ते हैं तो बनता है खी। सेम एज जब हम म व्यंजन के साथ ई का स्वर जोड़ते हैं तो बनता है मी। इसी प्रकार आप सभी व्यंजनों के साथ बड़ी ई की मात्रा का अभ्यास करेंगे। और बच्चों, एक और महत्वपूर्ण बात, बड़ी ई की मात्रा हमेशा व्यंजन के बाद लगाई जाती है। तो बच्चों, देखकर बताइए मैंने कौन सा अक्षर और मात्रा लिखी है? सोचिए सोचिए। जी हाँ, ये है बड़ी ई की मात्रा और इसके नीचे लिखा है गीली। अब आप हिंदी की पाठ्य पुस्तक में पेज आठ पर आज की तारीख लिखेंगे और मेरे साथ तेज व स्पष्ट आवाज़ में शब्दों को दोहराएंगे। चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला शब्द है ईख, दूसरा शब्द है गीत, तीसरा शब्द है घड़ी, उसके बाद बीज, मीठी, सीटी, बकरी, शीत, मछली, गठरी। तो बच्चों, आपने सुना कि जब हमने व्यंजन के साथ बड़ी ई का स्वर जोड़ा तो उसके उच्चारण में लंबी ध्वनि की आवाज़ आई। बच्चों, अब आप मेरे साथ आओ गाएं में दी गई कविता को गुनगुनाएंगे।
लकड़ी पर एक बैठी लड़की, हाथ में उसने पकड़ी ककड़ी, पास ही उसने देखी मकड़ी, डर कर उसने फेंकी ककड़ी। अब हम इस कविता को थोड़ा जल्दी जल्दी गुनगुनाएंगे। लकड़ी पर एक बैठी लड़की, हाथ में उसने पकड़ी ककड़ी, पास ही उसने देखी मकड़ी, डर कर उसने फेंकी ककड़ी। बच्चों, अब मैं आपसे इस कविता से संबंधित कुछ प्रश्न पूछूंगी और आपको इन प्रश्नों के उत्तर सोचने हैं। मेरा पहला प्रश्न है, लड़की किस चीज़ पर बैठी थी? देखिए और सोचकर बताइए। जी हाँ, लकड़ी। मेरा दूसरा प्रश्न है, उसने हाथ में क्या पकड़ा था? देखो देखो, सोचो सोचो। जी हाँ, उसने हाथ में क्या पकड़ा था? ककड़ी। मेरा तीसरा प्रश्न है, वह किसे देखकर डर गई? सोचो। जी हाँ, मकड़ी। तो अब आप आओ करें चार में शब्दों के दोनों अक्षरों में ई की मात्रा जोड़कर नए शब्द बनाएंगे और आपको यह पेज चार से पाँच बार पढ़ना है। आज के लिए इतना ही। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।